देखे बंसल साब बंसल साब कह रहे हैं जो लोग आज कह रहे हैं कि हमने कभी विरोध नहीं किया वो बताएं कि कब ये भगवान राम के दर्शन और अयुद्या करने के लिए अखलेश यादब कभी गए क्या मोदी जी से पहले जो पुछान मंत्री वे वो कभी गए क्या यद्यों को सबकुर राज़नीती दिख्ती थी नफा नुकसान दिखता तह साब और वाड़िस पठान जी को चर्चा वह में ला रहा हूं stop अब को लगता है कि बीजे पीस पर कोई राज़नीती कर रही है और अगर कर रही है तो क्या कुछ गलENE इस fag Teen अगर राजनितिक पार्टियों से और राजनितिक व्यक्तियों से कोई ये पूछे कि इसमें राजनीत कर रही है या कोई भी नेता ये बयान दे इस पर राजनीत हो रही है अरे राजनीती राजनीत वाले राजनीती नहीं करेंगे तो क्या घास खोदेंगे ऐसा बोलते ही क्य हैं यह बिल्कुल परमपरागत यह बिल्कुल एक अधिकार अगर यह मानते हैं कि जैस्री राम इन ही के हैं या हिंदू यह हैं तो इन्होंने कुन से है तो इन से पहले हमारे भी है जहां तक इस मंदिल की बात है कितने कितने दिनों के बाद मनसर जी क्या कितने दसकों के बाद राम जी की जए भगवान राम की जए आपस में जब बात करते हैं तो राम राम जी बोलते हैं सब यह किले किसी एक पार्टी के नहीं है किसी एक आदमी के नहीं है कितने दसकों के बाद माननिय सुप्रीम कोट के ओर्डर से अगर वो दिन आया है और पूरा देश आज देख रहा है कि जिस पे विवाद होते थे जिस पे गंदगी भरी हुई राजनीत होती थी जिस पे लोगों की मौते तक हुई है वो मुद्दा सुलज के साफ हो गया है और आज पूरे देश में खुशी है और एक अच्छे दिन की सुरुआत हो रही है तो इसमें मेरे हिसाब से सबको एक जिट होना चीए जो मैं सुरब जी देख रहा हूँ कि आप भी कई बार पूछ रहे है कई आगे पीछे हमसे भी बात चीत हुई है कई डिवेट में कि बुलावा ये बुलावा दे कौन रहा है बीजेपी दे रही है क्या क्या ट्रस्ट दे रहा है अच्छा उस ट्रस्ट को जो ट्रस्ट दे रहा है उसमें ट्रस्टी कौन है इसमें यह जाना पड़ेगा कि माननीय सुप्रीम कोट ने जब ये ओर्डर किया कि यहां पे मंदिर के अवसेश मिले हैं जो पहले जहां पे मस्जिद थी उसके नीचे तो मैं आपकी जानकारी मिलाना चाहता हूं और देश पूरा देख रहा है 1976 में एक नौजवान लड़का जो अभी बुजुर्ग की स्थिती में हैं बिलकुल ये मुहमद के के एहमद की रिपोर्ट थी सर्वेर थे पुनारत विभाग के कि ये जो मस्जिद है इसके नीचे जो अवसेश है उसमें मंदिर के अवसेश मिले है तो उसमें जो पूरा उन्होंने ये भी कहा है फिर सुप्रीम कोट में पूरा तरी के सम्मिट है डॉकुमेंट ये गूजर पृतिहाराज में मंदिर बनाया तीन सो साल राग रहा उनका तो क्या उस ट्रस्ट में एक भी आदमी पिछडे समाज का लिया है जो बुला रहे हैं और अगर बीजेपी वाले बुला रहे हैं तो क्या ये बीजेपी का मंदिर है आप दें ट्रस्ट के नाम पर इस पूरे मामले में जाती बदाकर कर दी ट्रस्ट के एक रेक मंदिर भी बन गया चोड़े इन बातों को आप नियोता ट्रस्ट दे रहा है कोई पार्टी नीजेए तो ट्रस्ट तो ट्रस्ट दे रहा है तो सब के सामने आना चीए कि जिनोंने मंदिर बनवाया क्या उन जाती हो मैं से ट्रस्टी एक भी पिछले समाज का है चलिए यह मेरा आज का विश्रे नहीं है आप अगर यह पूछते की बई ट्रस्ट यह कैसे तैय कर रहा है तो इसको नहीं होता देना और किसको नहीं देना है तो इस पर तो हम लोग बात कर सकते थे तो कि बहुत से अभी आपने का था कि यह सेकड़ों वर्षों का विवाद खतम हुआ वहां मंदिर बन रहा है सुलज गया मामला अब आप इसमें जाती का एंगल डाल करके इसमें नहीं कॉंट्रवेर्सी डाल रहे हो कि ट्रस्ट में कौन सी जाती के लोग ते पिछली जाती के लोग ते की मुहमद केके एहमद की जो रिपोर्ट है सुप्रीम कोर्ट से इस रिपोर्ट के निगवाओ पढ़ो फिर टेरें पर बैटव आ जाते हैं कुछ के कुछ बोलते रहा वहां अश़को एह ड़ा से के तेश्क पहरा है। कर रहा हूं मैं देश की 60% जंदागी बात कर रहा हूं अच्छा ठीक उतर देंगे आपको मैं बाइस जी बहुत देर से इंजार कर रहे हैं उनके पास जाना चाहता हूं